नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। STET 2023 के लिए आवेदन करने की तिथि बढ़ी। पत्रकार हत्याकांड मामले में सभी आठ आरोपी पुलिस की गिरफ्त में। कुलपतियों की नियुक्ति के लिए Bihar सरकार ने निकाला विज्ञापन। Chandrayaan 3 की लैंडिंग को लेकर पटना बनेगा गवाह। जमुई के ये खिलाड़ी एशियन पारा गेम्स में करेंगे देश का प्रतिनिधित्व। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। STET 2023 के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि बढ़ी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी STET 2023 के लिए आवेदन करना चाहते हैं, लेकिन अब तक किसी कारण से नहीं कर पाए हैं, तो आपके लिए खुशखबरी है। बता दें कि STET 2023 के लिए आवेदन की आखिरी तारीख को बढ़ाकर 25 अगस्त 2023 तक कर दिया गया है। ऐसे में आवेदन करने के इच्छुक उम्मीदवार 25 अगस्त 2023 तक Bihar बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट www.bseb.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उम्मीदवार पेपर एक के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उन्हें मान्यता प्राप्त उच्च शिक्षा संस्थान से न्यूनतम 50 फीसदी अंकों के साथ स्नातक या न्यूनतम 45 फीसदी अंकों के साथ पीजी और बीएड किया होना अनिवार्य है। वहीं वो उम्मीदवार जो पेपर दो के लिए आवेदन करना चाहते हैं, वह संबंधित विषय में न्यूनतम पचास फीसदी अंकों के साथ पीजी और बीएड किया होना चाहिए। राजधानी पहुंचा 300 पर्यटकों वाला cruise MV Swami Paramhans. Bihar में रिवर क्रूज पर्यटन को बढ़ावा मिल सके, इसके लिए पर्यटन विभाग और भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के साथ समझौता किया गया है। इसी को लेकर 300 पर्यटकों वाला cruise MV Swami Paramhans Bihar की राजधानी पटना पहुंच चुका है और इसका बीते दिन से ट्रायल भी शुरू हो गया है। बता दें कि इस क्रूज से कंगन घाट से गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली तख्त श्री हरमंदिर साहिब भी दर्शन के लिए जा सकेंगे। वहीं भागलपुर में एमवी राजेंद्र प्रसाद जलयान कहलगांव सुल्तानगंज पटेश्वर स्थान होते हुए विक्रमशिला के बीच संचालित होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह जलयान करीब 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पटना और भागलपुर के गंगा घाटों की सैर कराएगा। वहीं ट्रायल सफल होने के बाद इसके व्यावसायिक कार्यक्रम का उद्घाटन आने वाले दिनों में उप मुख्यमंत्री द्वारा किया जाएगा। Bihar पर्यटन विकास निगम के द्वारा जलयान की किराए की सूची भी जारी कर दी गई है। जलयान में 45 मिनट घूमने के लिए आम लोगों को तीन सौ रुपए देने पड़ेंगे। एक घंटे की पैकेज बुकिंग का किराया तीस हजार, दो घंटे का पचास हजार, चार घंटे का एक लाख रुपए, छह घंटे का एक लाख पच्चीस हजार और आठ घंटे का एक लाख पचास हजार रुपए निर्धारित किया गया है। शिक्षा विभाग के नए आदेश का विरोध। बीते दिनों Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा नया फरमान जारी करते हुए कहा गया था कि अब सरकारी स्कूलों के मास्टर साहब लकड़ी, लोहे व चदरा, प्लास्टिक के कबाड़ सहित अनुपयोगी पेपर व कार्टन समेत अन्य कबाड़ को बेचने का काम करेंगे और उससे मिली राशि को विद्यालय कोष में जमा करते हुए उसकी सूचना अधिकारियों को देंगे। लेकिन अब विभाग के इस फैसले पर शिक्षक संघों के द्वारा नाराजगी जताई गई है और मांग की गई है कि सरकार अपने इस आदेश को वापस ले। बता दें कि प्राथमिक शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष अब्दुल कुदूस के द्वारा कहा गया है कि अब यह स्थिति यह हो गई है कि हेडमास्टर व शिक्षक को बच्चों की पढ़ाई छोड़कर हर काम करना होगा। अलग अलग स्कूलों के एचएम का कहना है कि आखिर हम लोग भी इंसान हैं, कोई जिन्न नहीं, प्रतिदिन नए नए फरमान का कैसे पालन करें।
Bihar में बढ़े Dengue के मरीजों की संख्या। Bihar में लगातार Dengue के मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। बता दें कि Bihar की राजधानी पटना में आठ नए Dengue के मामले आने के बाद अब कुल मामलों की संख्या पचपन हो गई है। मालूम हो कि पटना में मिले आठ नए मरीजों में से पांच मरीज कोटा तो वहीं तीन मरीज कोलकाता से Bihar पहुंचे हैं। पीएमसीएच, आईजीआईएमएस और एनएमसीएच में Dengue मरीजों के लिए कुल 45 बेड आरक्षित कर रखे गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजधानी पटना के जिन इलाकों में Dengue के लार्वा सबसे अधिक पाए जा रहे हैं उनमें कंकड़बाग, मलाही पकड़ी, ट्रांसपोर्ट नगर, बुद्धा कॉलोनी, दानापुर, महेंद्रू आदि कॉलोनी शामिल है। वहीं जिन इलाकों को संवेदनशील की श्रेणी में रखा गया है उनमें कंकड़बाग, राजेंद्र नगर, ट्रांसपोर्ट नगर, बुद्धा कॉलोनी, दानापुर, महेंद्रू, राजीव नगर, गर्दनीबाग, मीठापुर सहित कई क्षेत्र शामिल हैं। पत्रकार हत्याकांड मामले में सभी आठ आरोपी पुलिस की गिरफ्त में। Bihar के अररिया में हुए पत्रकार हत्याकांड मामले में पुलिस के द्वारा आखिरी और मुख्य आरोपी माधव यादव को अररिया शहर के खड़ैया बस्ती से गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि पुलिस के द्वारा पत्रकार विमल यादव हत्याकांड के सभी आठ आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। दरअसल पत्रकार के पिता की ओर से दर्ज कराए गए एफआईआर में आठ लोगों को अभियुक्त बनाया गया था। मालूम हो कि पुलिस के द्वारा विमल यादव की हत्या में उपयोग किए गए मोटरसाइकिल और हथियार को भी बरामद कर लिया गया है। अब स्पीडी ट्रायल चलाकर अपराधियों को पुलिस सजा दिलाने का काम करेगी। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार माधव यादव पुलिस दबिश के कारण न्यायालय में आत्मसमर्पण करने वाला था, लेकिन उससे पहले पुलिस के द्वारा उसे पकड़ लिया गया। Simultala छठी कक्षा में प्रवेश के लिए डमी प्रवेश पत्र जारी। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो Simultala जमुई की छठी कक्षा सत्र 2024-25 में नामांकन लेना चाहते हैं और इसके लिए आवेदन किया था, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा के लिए डमी प्रवेश पत्र जारी कर दिया गया है, जिसे उम्मीदवार secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि अगर डमी प्रवेश पत्र में कोई त्रुटि पाई जाती है तो उसमें सत्ताईस अगस्त तक सुधार किया जा सकता है। वहीं मालूम हो कि वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा परीक्षा शुल्क जमा नहीं किया गया है उनके भी नाम बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। ऐसे में यह शुल्क जमा कर अभ्यर्थी अपना डमी प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं। बनारसी प्रसाद भोजपुरी सम्मान से ये लेखक होंगे सम्मानित। बनारसी प्रसाद भोजपुरी सम्मान के संयोजक अरविंद कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस बार दिसंबर 2023 में Bihar की राजधानी पटना में किसी निर्धारित तिथि को प्रसिद्ध आलोचक डॉक्टर रवि भूषण, प्रसिद्ध कवि आलोक धनवा, वरिष्ठ कथाकार संजीव, वरिष्ठ कवि मदन कश्यप और चर्चित कथाकार अवधेश प्रीत के द्वारा चयनित किए गए वर्ष 2018 से लेकर 23 तक के लेखकों को बनारसी प्रसाद भोजपुरी सम्मान देकर सम्मानित किया जाएगा, जिसकी गिनती हिंदी साहित्य के प्रतिष्ठित सम्मान के रूप में की जाती है। बता दें कि वर्ष 2018 के लिए जिन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाना है वो हिंदी कहानी में पूनम सिंह है। वहीं वर्ष 2019 के लिए कविता में डॉक्टर विनय कुमार को, 2020 के लिए कहानी में रामदेव सिंह को, 2021 के लिए कविता में अनिल प्रभाकर को, 2022 के लिए कहानी में रतन वर्मा को और 2023 के लिए कविता में विनय सौरभ के नाम शामिल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह पुरस्कार आरा निवासी प्रेमचंद्र कालीन साहित्यकार बनारसी प्रसाद भोजपुरी की स्मृति में वर्ष उन्नीस सौ नवासी में शुरू किया गया था, जिसका उद्देश्य Bihar की संभावनाशील और महत्वपूर्ण रचनाशीलता को सम्मानित करना है।
कुलपतियों की नियुक्ति के लिए Bihar सरकार ने निकाला विज्ञापन। ये तो हम सभी जानते हैं कि कुलपतियों से जुड़ी नियुक्ति को विज्ञापन राजभवन के द्वारा निकाला जाता है, लेकिन इस बार बीआरए Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर को लेकर Bihar सरकार के द्वारा कुलपतियों की नियुक्ति को लेकर विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जो कि अब तक के इतिहास में पहली बार हुआ है। दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार शिक्षा विभाग और राजभवन दोनों के द्वारा अलग अलग नियुक्ति पत्र निकाले गए हैं, जिससे कि असमंजस की स्थिति पैदा हो गई है। एक तरफ जहाँ राजभवन की ओर से निकाले गए विज्ञापन के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख चौबीस से छब्बीस अगस्त तक है, तो वहीं विभाग की ओर से निकाली गई विज्ञापन के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख तेरह सितंबर तक है। बता दें कि तीन पांच नामों के पैनल का चयन सर्च कमेटी द्वारा एक सार्वजनिक अधिसूचना के माध्यम से किया जाएगा। जमुई के ये खिलाड़ी एशियन पारा गेम्स में करेंगे देश का प्रतिनिधित्व। 16 अक्टूबर से चीन के हांगझोउ में आयोजित होने वाले एशियन पारा चैंपियनशिप में Bihar के जमुई के खिलाड़ी शैलेश कुमार देश का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं। बता दें कि यह चैंपियनशिप उनतीस अक्टूबर तक चलने वाला है। बता दें कि इस बारे में Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि पेरिस और फ्रांस में हुए वर्ल्ड पारा एथलेटिक्स चैंपियनशिप के प्रदर्शन के आधार पर पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया के द्वारा विभिन्न श्रेणियों में देश भर से अट्ठाईस खिलाड़ियों को एशियन पारा गेम्स के लिए चयन किया गया है, जिसमें से टी फोर दो श्रेणी में Bihar के जमुई के शैलेश कुमार का भी चयन किया गया है। उन्होंने बताया कि शैलेश कुमार के द्वारा पेरिस और फ्रांस में हुए वर्ल्ड पारा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में रजत पदक हासिल किया गया है। Chandrayaan 3 की लैंडिंग को लेकर पटना बनेगा गवाह। आज शाम छह बजकर चार मिनट पर Chandrayaan 3 की लैंडिंग चांद की सतह पर होने वाली है। इसको लेकर पूरे देश में उत्साह का माहौल है। वहीं Bihar की राजधानी पटना में स्थित श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र के द्वारा भी इसको लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है। दरअसल आज केंद्र में शाम पाँच से साढ़े छह बजे तक कार्यक्रम का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें प्रोजेक्टर के माध्यम से लोगों को करीब से Chandrayaan 3 के चांद पर उतरने के पल को दिखाया जाएगा। बता दें कि इसके लिए केंद्र में प्रवेश को मुफ्त कर दिया गया है। इस बारे में केंद्र के परियोजना निदेशक अमिताभ के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस दौरान केंद्र में तीन कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। पहले चंद्रयान एक और दो के विषय में संक्षेप में जानकारी दी जाएगी, पहले क्या क्या हुआ, बच्चों की यह जिज्ञासा शांत हो जाएगी। बीस मिनट के वीडियो के जरिए दोनों चंद्रयान के बारे में बताया जाएगा। इसके बाद Chandrayaan 3 की लाइव स्ट्रीमिंग से दर्शकों को जोड़ा जाएगा। इस रोमांचक पल को बड़ी स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। अंत में चांद से जुड़ी रोचक जानकारी दी जाएगी। नौ साल में मैट्रिक, बारह साल में एमएससी करने वाला आज बेरोजगार। Bihar के विलक्षण प्रतिभा के धनी तथागत अवतार तुलसी एक बार खबरों में आए हैं, लेकिन इस बार वो किसी रिसर्च या क्वांटम कंप्यूटर को लेकर खबरों में नहीं आए, बल्कि अपने बेरोजगारी को लेकर आए हैं। दरअसल नौ साल की उम्र में मैट्रिक पास और बारह साल की उम्र में बीएससी और एमएससी करने वाले तथागत अवतार तुलसी के कहे अनुसार वर्ष दो हज़ार उन्नीस से वे बेरोजगार हैं। इससे पहले वह आईआईटी बॉम्बे में असिस्टेंट प्रोफेसर थे, लेकिन उन्हें इकतीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को आईआईटी बॉम्बे के द्वारा नौकरी से निकाल दिया गया। उनका कहना है कि वे नोबेल प्राइज जीतने की सोच रहे थे और घर आकर बैठ गए थे। इस बारे में उन्होंने कोविड के दौरान राष्ट्रपति जी को चिट्ठी भी लिखी, उन्होंने उसे खारिज कर दिया और उन्होंने कहा कि मैं आज खुद भी ठगा सा महसूस करता हूँ कि मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि पढ़ाई में अच्छा होना का मुझे फायदा हुआ है या नुकसान।
एलएलबी प्रवेश परीक्षा को लेकर पटना विवि ने कही ये बात। बीते दिन पटना विवि के पटना लॉ कॉलेज में एलएलबी कोर्स में नामांकन लेने के लिए प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया गया था, लेकिन परीक्षा की शुरुआत होने से पहले ही परीक्षा का प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर प्रसारित हो गया था। ऐसे में डीएसडब्ल्यू प्रोफेसर अनिल कुमार के द्वारा बताया गया कि कुछ परीक्षार्थियों के द्वारा प्रश्न पत्र प्रसारित होने की शिकायत दी गई थी, जिसकी जाँच फिलहाल कराई जा रही है। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से भी अपनी तरफ से जाँच की जा रही है। यदि पुख्ता सबूत मिल जाते हैं तो परीक्षा से पहले प्रश्न पत्र विस्तारित हो गया था तो इसे रद्द कर दोबारा परीक्षा आयोजित कराने की कार्रवाई की जाएगी। जातीय गणना मामले में बोले सम्राट चौधरी। Bihar में हो रहे जातीय जनगणना मामले को लेकर Bihar बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा एक बार बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि अभी मैं बताऊंगा कि Bihar की सरकार ने दिल्ली में क्या-क्या लिख कर दिया है। केंद्र सरकार इसको लेकर पहले ही स्पष्ट कर चुकी है कि ना तो हम इसके पक्ष में हैं और ना ही इसके विरोध में। Bihar में भी बीजेपी की ओर से स्पष्ट कहा गया है कि हम Bihar में भी जातीय जनगणना का समर्थन करते हैं। जो लोग आज हमारे खिलाफ बोल रहे हैं उन्हें यह मालूम होना चाहिए कि Bihar कैबिनेट में हम लोगों ने ही इसका समर्थन किया था और बजट पास किया था। उन्होंने कहा कि जो आज बोल रहे हैं वह कभी कैबिनेट में बैठते भी हैं क्या? यह लोग सिर्फ बाहर में भजन कीर्तन करने वाले लोग हैं। जाति गणना पर केंद्र सरकार के हस्तक्षेप पर तेजस्वी का बयान। इन दिनों Bihar की सियासत जाति गणना को लेकर गरमाई हुई है। वहीं इस मामले पर केंद्र सरकार के द्वारा किए जा रहे हस्तक्षेप को देखते हुए Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए केंद्र सरकार को घेरने का काम किया गया है। दरअसल तेजस्वी यादव के द्वारा एक्स, जो कि पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था, उस पर एक पोस्ट शेयर कर कहा गया है कि भाजपा की केंद्र सरकार Bihar के जाति आधारित सर्वे से इतना घबराई हुई क्यों है। अब तो ये लोग खुलकर कोर्ट में वैज्ञानिक तरीके से जुटाए जा रहे विश्वसनीय जाति आधारित सर्वे का विरोध कर रहे हैं। क्या जाति आधारित सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन व गरीबी को हटाकर वंचित उपेक्षित जरूरतमंद वर्गों को समावेशी विकास बीजेपी की संवैधानिक प्राथमिकता नहीं है। केंद्र सरकार सभी जाति वर्गों के साइंटिफिक और एक्यूरेट सामाजिक आर्थिक आंकड़ों की उपलब्धता से इसलिए डरी हुई है क्योंकि पूंजीपतियों की बजाय इससे सभी वर्गों के गरीबों एवं वंचितों के कल्याणार्थ व हितार्थ सटीक विकास नीतियों और कार्यक्रमों को आकार दिया जा सकेगा। क्या केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट में Bihar सरकार के जाति आधारित सर्वे का विरोध कथित नकली ओबीसी पीएम के कहने से कर रही है? डब्ल्यूसी 2023 के लिए ऑस्ट्रेलिया टीम में इस खिलाड़ी को देखना चाहते हैं मैथ्यू हेडन। पूर्व ऑस्ट्रेलियाई सलामी बल्लेबाज मैथ्यू हेडन के द्वारा मुंबई में सीईएटी कार्यक्रम के दौरान जब वर्तमान भारतीय टीम में से वनडे विश्व कप 2023 में ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलने के लिए जब एक खिलाड़ी को चुनने को कहा गया तो उन्होंने भारत के महान बल्लेबाजों में से एक विराट कोहली को छोड़कर एक उनतीस वर्षीय खिलाड़ी जसप्रीत बुमराह को चुना। उन्होंने कहा कि जसप्रीत बुमराह भारतीय टीम के एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें मैं विश्व कप में ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलना चाहता हूँ। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जसप्रीत बुमराह की गिनती सबसे महान तेज गेंदबाजों में से की जाती है। मालूम हो कि 2019 वनडे विश्व कप में बुमराह ने गेंदबाज के रूप में भारत के लिए सबसे ज्यादा विकेट लिया था और उन्होंने पिछले हफ्ते डबलिन में आयरलैंड के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी में लंबे समय बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी की।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुश कुमार यादव, नन्नू गोलू कुमार, सदुल्लाह पलवी, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद फहीम, उमेश सिरसदेव, भान प्रकाश मौर्य, नौशद अंसारी, मोहम्मद वसीम आमिर, अंशुप्रिया, बाबूलाल मरांडी, रोशनी खातून, जितेंद्र ठाकुर, मीनू, एच के शर्मा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में बेरोजगारी का मुख्य कारण क्या है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।